दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको Instagram की सात बहुत ही इंपॉर्टेंट और usefull settings के बारे में बताऊंगा। इन सभी सेटिंग्स को अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ करके आप Instagram पर अपने user experience को बेटर बना सकते हैं, बहुत ही अच्छी तरह से अपने Instagram account को मैनेज कर सकते हैं। इसलिए इन सभी सात इंपॉर्टेंट सेटिंग्स के बारे में आपको पता होना चाहिए और इन सभी सेटिंग्स को मैनेज कैसे करते हैं इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। अगर आप नहीं जानते तो इस वीडियो में सीख जाएंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर Instagram की जो फर्स्ट सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ वो आपके Instagram account की सिक्योरिटी से रिलेटेड है। अपने Instagram account को किस तरह से आप हैक होने से बचा सकते हैं, उसे मोर सेफर और मोर सिक्योर बना सकते हैं, यहाँ पर आपको इसके बारे में पता चल जाएगा। तो दोस्तों, अपने Instagram account की सिक्योरिटी को और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए आपको बॉटम राइट कॉर्नर में अपने प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करना है। इसके बाद अपने प्रोफाइल पेज के टॉप राइट कॉर्नर में आपको थ्री लाइन्स पर क्लिक करके Instagram का settings and activity page open करना है। अब अपने Instagram account को मैनेज करने की अलग-अलग सेटिंग्स आपके सामने आएंगी। तो गाइस, यहाँ पर आपको टॉप में ही अकाउंट सेंटर ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद एक पॉपअप विंडो ओपन होगी। तो गाइस, यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है और पासवर्ड एंड सिक्योरिटी ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब जो नेक्स्ट इंटरफेस ओपन होगा, यहाँ से आप अपने Instagram account की सिक्योरिटी को और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। यहाँ पर चेंज पासवर्ड ऑप्शन पर क्लिक करके आपको अपने Instagram account का पासवर्ड हर दो से तीन महीने के बाद चेंज करना चाहिए। स्ट्रॉन्ग पासवर्ड आपको सेट करना चाहिए। पासवर्ड में अल्फा न्यूमेरिक की के साथ साथ स्पेशल कैरेक्टर्स भी आपको ऐड करने चाहिए। स्ट्रॉन्ग पासवर्ड सेट करने के बाद यहाँ पर आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग को इनेबल ज़रूर करना है। यहाँ पर टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन का ऑप्शन आपको मिलेगा, इसे आपको इनेबल करना है। तो दोस्तों, अपने Instagram account में एक्स्ट्रा सिक्योरिटी लेयर ऐड करने के लिए यहाँ पर आपको टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद अपने Instagram account में एक्स्ट्रा सिक्योरिटी लेयर ऐड करने का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर ऑथेंटिकेशन ऐप ऑप्शन को सेलेक्ट करके आप अपने Instagram account में ऑथेंटिकेटर ऐप सेटअप कर सकते हैं। डुओ मोबाइल या फिर गूगल ऑथेंटिकेटर ऐप को अपने Instagram account से लिंक करके उसकी सिक्योरिटी को और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। Instagram पर गूगल ऑथेंटिकेटर ऐप सेटअप कैसे करते हैं इसके बारे में मैं पहले एक वीडियो शेयर कर चुका हूं। आप चाहें तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों, ऑथेंटिकेटर ऐप सेटअप करने के साथ ही यहाँ पर आपको दूसरे ऑप्शन को भी इनेबल करना है। यहाँ पर आपको एसएमएस और व्हाट्सएप ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद ओटीपी कोड एंटर करने का ऑप्शन आएगा और साथ ही आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा जिसे आपको यहाँ पर एंटर करना है और ओटीपी कोड एंटर करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों, आपके Instagram account में two factor authentication option enable हो जाएगा और एक एक्स्ट्रा सिक्योरिटी लेयर आपके Instagram account में ऐड हो जाएगी। इसके बाद जब भी आप अपने Instagram account में लॉगिन करेंगे या फिर किसी न्यू डिवाइस में अपने Instagram account को लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करते टाइम आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन कोड भेजा जाएगा जिसे आप एंटर करेंगे तभी आपका Instagram account लॉगिन होगा। ऐसे में कोई भी अदर अननोन पर्सन जिसके पास आपके फ़ोन का एक्सेस नहीं है वो आपके Instagram account को कभी भी लॉगिन नहीं कर पाएगा।
अब दोस्तों कभी ये भी हो सकता है कि किसी टेक्निकल एरर की वजह से Instagram account में लॉगिन करते टाइम आपको two factor authentication code receive ना हो, ऐसे में आप अपने Instagram account में लॉगिन नहीं कर पाएंगे। इसलिए टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन ऑप्शन को इनेबल करने के बाद यहाँ पर आपको बैकअप कोड्स ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में आपको गेट न्यू कोड्स ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही कुछ बैकअप कोड्स आपके सामने आएंगे। तो गाइस इन्हें आपको कहीं पर नोट डाउन करके रख लेना है या फिर अपने क्लाउड स्टोरेज में सेव करके रख लेना है। इन कोड्स की हेल्प से आप अपने Instagram account में लॉगिन कर पाएंगे। अगर आपको किसी टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से लॉगिन कोड नहीं मिल पाता है, इनमें से आप किसी भी एक कोड का यूज़ उस टाइम पर कर सकते हैं। अब अगर मान लीजिए दोस्तों आपके इन रिकवरी कोड्स को पता किसी को चल जाता है तो ऐसे में आप न्यू कोड क्रिएट कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको गेट न्यू कोड्स ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद नए रिकवरी कोड्स क्रिएट हो जाएंगे। इन बैकअप कोड्स को आपको किसी को भी नहीं बताना है, अपने पास सेव करके रख लेना है। So friends, recovery code create करने के बाद आपको क्रॉस आइकन पर क्लिक करके इस विंडो को क्लोज करना है और फाइनली डन ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों Instagram पर आप जितनी भी पोस्ट को लाइक करते हैं, जितनी भी रील्स वीडियो या फिर किसी वीडियो को लाइक करते हैं, उनकी एक अलग से हिस्ट्री क्रिएट होती है जिसे आप कभी भी देख सकते हैं और कभी भी अपनी लाइक हिस्ट्री को रिमूव कर सकते हैं। अगर आप लाइक किए गए किसी वीडियो से अपना लाइक रिमूव करना चाहते हैं तो वो भी आप इजीली कर सकते हैं। इसके लिए आपको Instagram का settings and activity page open करना है और सेटिंग्स एंड एक्टिविटी पेज में योर एक्टिविटी ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में आपको लाइक्स ऑप्शन पर क्लिक करना है। लाइक्स ऑप्शन पर क्लिक करते ही वो सभी पोस्ट और वीडियोस आपके सामने आ जाएंगे जिन्हें आपने Instagram पर लाइक किया होगा। इनमें से आप किसी भी पोस्ट को सिलेक्ट करके उसके लाइक्स को रिमूव कर सकते हैं, किसी भी वीडियो से अपना लाइक हटा सकते हैं। इसके लिए आपको टॉप राइट कॉर्नर में सिलेक्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद सभी लाइक्ड फोटो वीडियो को सिलेक्ट करने का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। तो गाइज यहाँ से आपको उन सभी लाइक की गई फोटो वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है जिनसे आप अपना लाइक रिएक्शन रिमूव करना चाहते हैं। सेलेक्ट करने के बाद बॉटम साइड में आपको अनलाइक ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद एक पॉपअप ओपन होगा तो इसमें भी आपको अनलाइक ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस तरह से गाइस Instagram पर आप किसी भी लाइक वीडियो या पोस्ट से अपना लाइक रिमूव कर सकते हैं। अब जो नेक्स्ट ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ वो आर्काइव्ड स्टोरी से रिलेटेड है। अगर आपने Instagram की सेटिंग्स एंड एक्टिविटी पेज में आर्काइविंग एंड डाउनलोडिंग ऑप्शन पर क्लिक करके save story to archive option को इनेबल किया होगा तो स्टोरी अपलोड करने के 24 आवर्स के बाद जब अपलोडेड स्टोरी ऑटो डिसअपेयर हो जाती है तो आपकी स्टोरी ऑटोमेटिकली आर्काइव सेक्शन में मूव हो जाती है, जिसे आप कभी भी देख सकते हैं। अपने आर्काइव्ड स्टोरीज़ को देखने के लिए आपको Instagram की सेटिंग्स एंड एक्टिविटी पेज में आर्काइव ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपकी सभी आर्काइव्ड पोस्ट आपके सामने आ जाएंगी। तो दोस्तों यहाँ पर आपको टॉप साइड में पोस्ट आर्काइव के ड्रॉप डाउन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही बॉटम साइड से तीन ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। इनमें आपको स्टोरीज आर्काइव ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपकी सभी आर्काइव्ड स्टोरीज आपके सामने आ जाएंगी। यहाँ पर शुरू से लेकर अब तक अपनी ऑल आर्काइव्ड स्टोरीज को आप देख सकते हैं।
दोस्तों, कई बार हम गलती से अपनी Instagram पोस्ट डिलीट कर देते हैं। गलती से डिलीट हुई पोस्ट को हम वापस रिकवर भी कर सकते हैं। थर्टी डेज़ के अंदर अंदर हम डिलीटेड पोस्ट को वापस रिस्टोर कर सकते हैं, लेकिन बहुत से लोगों को इसके बारे में पता नहीं होता है। सो अगर आप भी इसके बारे में जानना चाहते हैं और अपनी डिलीटेड पोस्ट को वापस रिस्टोर करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको सिंपली Instagram का settings and activity page open करना है और यहाँ पर योर एक्टिविटी ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में removed and archived content section में रिसेंटली डिलीटेड ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपकी सभी डिलीटेड पोस्ट आपके सामने आ जाएंगे। जिन पोस्ट को आपने लास्ट थर्टी डेज के अंदर अंदर डिलीट किया होगा उन्हें आप यहाँ पर देख सकते हैं। डिलीट करने के तीस दिनों के बाद आप अपनी डिलीटेड पोस्ट को वापस रिस्टोर नहीं कर पाएंगे, इसलिए ये काम आपको तीस दिनों के अंदर अंदर करना है। तो दोस्तों, अपनी डिलीटेड पोस्ट को वापस रिस्टोर करने के लिए उस पर क्लिक करके आपको उसे ओपन करना है। अब बॉटम राइट कॉर्नर में अपने प्रोफाइल नेम के सामने आपको थ्री वर्टिकल डॉट्स पर क्लिक करना है। इसके बाद बॉटम साइड से ये दो ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। इनमें डिलीट ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस पोस्ट को परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं और अगर आपको इस पोस्ट को वापस रिकवर करना है तो यहाँ पर आपको रिस्टोर ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर पॉपअप में भी रिस्टोर ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपकी डिलीटेड पोस्ट यहाँ से रिमूव हो जाएगी और वापस आपके Instagram प्रोफाइल में ऐड हो जाएगी। तो इस तरह से गाइज Instagram पर अपनी डिलीटेड पोस्ट को आप वापस रिस्टोर कर सकते हैं। दोस्तों, आए दिन कई लोगों के Instagram अकाउंट्स हैक हो जाते हैं और उन्हें इसका पता नहीं चलता है और ऐसे में हैकर्स चुपके से उनकी हर एक Instagram एक्टिविटी देख रहा होता है। वो Instagram पर कब किससे क्या बात करते हैं यह हैकर को पता चलता रहता है। ऐसे में कहीं आपका Instagram अकाउंट भी हैक तो नहीं है, ये भी आपको टाइम टू टाइम चेक करते रहना चाहिए। आपका Instagram अकाउंट हैक है या नहीं, इस बात का पता आप इजीली लगा सकते हैं। इसके लिए आपको Instagram का settings and activity page open करना है और यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन अकाउंट सेंटर पर क्लिक करना है। इसके बाद एक पॉपअप विंडो ओपन होगी। तो गाइस यहाँ पर आपको पासवर्ड एंड सिक्योरिटी ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर पासवर्ड एंड सिक्योरिटी सेटिंग में आपको where you are logged in option पर क्लिक करना है। इसके बाद वो सभी डिवाइसेस आपके सामने आ जाएंगे जिन पर आपका Instagram अकाउंट लॉग्ड इन होगा। यहाँ पर सबसे पहले दिस डिवाइस करके आपको अपना डिवाइस नेम दिखाई देगा और फिर login on other devices section में आपको अपना अनदर डिवाइस नेम दिखाई देगा अगर आपने किसी और डिवाइस में भी अपने Instagram अकाउंट को लॉगिन किया होगा। अगर आपने अपने फ़ोन के अलावा कहीं पर भी अपने Instagram अकाउंट को लॉगिन नहीं किया है और फिर भी इस तरह से यहाँ पर आपको login on other devices section में कोई अननोन डिवाइस नेम दिखाई देता है तो ये कंफर्म है कि आपका Instagram अकाउंट हैक्ड हो गया है। ऐसे में बिना टाइम वेस्ट किए इस अननोन डिवाइस को आपको यहाँ से रिमूव करना है। इसके लिए select devices to log out option पर आपको क्लिक करना है, जिसके बाद अननोन डिवाइस को सेलेक्ट करने का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। तो गाइस इस अननोन डिवाइस को आपको सेलेक्ट करना है और लॉग आउट ऑप्शन पर क्लिक करके इस अननोन डिवाइस को यहाँ से लॉग आउट कर देना है।
अपने Instagram account से अननोन डिवाइस को लॉग आउट करने के बाद आपको अपना Instagram पासवर्ड चेंज करना है, कोई स्ट्रॉन्ग पासवर्ड सेट करना है और इसके साथ ही टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन ऑप्शन को भी आपको इनेबल कर देना है। अगर आपका Instagram account हैक हो गया है और आप अपने Instagram account में लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं, हैकर ने आपके अकाउंट से आपका एक्सेस हटा दिया, तो इस कंडीशन में भी आप अपने Instagram account को वापस रिकवर कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, कैसे आप अपने हैक्ड Instagram account को वापस रिकवर कर सकते हैं, इसकी पूरी जानकारी आपको ऊपर आए बटन पर क्लिक करके मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आप Instagram पर ऑनलाइन होते हुए भी खुद को ऑफलाइन दिखाना चाहते हैं, अपना ऑनलाइन स्टेटस सभी से छुपाना चाहते हैं, तो ये काम आप इजीली कर सकते हैं। इसके लिए Instagram का settings and activity page open करके आपको थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है और messages and story replies option पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में आपको शो एक्टिविटी स्टेटस ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर शो एक्टिविटी स्टेटस ऑप्शन को डिसेबल कर देना है। ये ऑप्शन बाय डिफ़ॉल्ट इनेबल रहता है, जिससे कि आपकी ऑनलाइन एक्टिविटी सभी को शो होती रहती है। लेकिन अगर आप इसे डिसेबल कर देंगे तो Instagram पर आप कब ऑनलाइन आए कब ऑफलाइन गए किसी को पता नहीं चलेगा। दोस्तों, Instagram पर आप किसी की भी स्टोरी को म्यूट कर सकते हैं, किसी भी यूज़र की पोस्ट को म्यूट कर सकते हैं। अगर आप किसी यूज़र की स्टोरी नहीं देखना चाहते हैं तो उसकी स्टोरी पर आपको लॉन्ग प्रेस करना होगा, जिसके बाद म्यूट ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस यूज़र की स्टोरी और स्टोरी के साथ साथ पोस्ट को भी म्यूट कर सकते हैं। अगर आपको सिर्फ स्टोरी को म्यूट करना है तो यहाँ पर आपको म्यूट स्टोरीज ऑप्शन पर क्लिक करना है और अगर आप इस अकाउंट की स्टोरी के साथ साथ पोस्ट को भी म्यूट करना चाहते हैं तो यहाँ पर mute stories and post option पर आपको क्लिक करना होगा, जिसके बाद आगे से इस अकाउंट की स्टोरी और पोस्ट आपको शो नहीं होंगी। लेकिन दोस्तों, बहुत से लोग Instagram पर किसी अकाउंट की पोस्ट और स्टोरी को म्यूट तो कर देते हैं, लेकिन वापस अनम्यूट नहीं कर पाते हैं। ऐसे में अगर आप भी म्यूटेड अकाउंट्स को वापस अनम्यूट करना चाहते हैं और नहीं जानते कि कैसे करते हैं तो यहाँ पर आपको इसकी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, म्यूटेड अकाउंट्स को वापस अनम्यूट करने के लिए आपको Instagram के सेटिंग्स एंड एक्टिविटी पेज में आना है और यहाँ पर स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है और what you see section में म्यूटेड अकाउंट्स ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद वो सभी Instagram अकाउंट्स आपके सामने आ जाएंगे जिन्हें आपने म्यूट किया होगा। यहाँ पर किसी भी अकाउंट के सामने अनम्यूट ऑप्शन पर क्लिक करके आप उसे वापस अनम्यूट कर सकते हैं। अगर सिलेक्टेड अकाउंट की सिर्फ स्टोरी को ही आप अनम्यूट करना चाहते हैं तो यहाँ पर म्यूट स्टोरीज ऑप्शन को डिसेबल कर दीजिए। इसके बाद इस अकाउंट की स्टोरी तो आपको दिखाई देंगी, लेकिन पोस्ट शो नहीं होंगी। अगर आप पोस्ट को भी अनम्यूट करना चाहते हैं तो यहाँ पर म्यूट पोस्ट ऑप्शन को भी डिसेबल कर दीजिए। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।